स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Surat boy Krishna में। दोस्तों आपके मन में कभी न कभी सवाल आया होगा, क्या हम bina ticket का यात्रा कर सकते हैं? सो दोस्तों अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको इजीली तरीके से समझ में आ जाएगा कि bina ticket का आप यात्रा कर सकते हैं या नहीं, रेलवे उसमें क्या कहती है और कौन-कौन से उसमें रूल्स है अगर आप bina ticket की यात्रा करते हुए पकड़े गए। तो दोस्तों आज आप ये वीडियो देखने के बाद आपको इजी तरीके से समझ में आ जाएगा कि bina ticket yatra करने में कौन से हमको लाभ होते हैं, कितने लाभ होते हैं और कितनी हानियाँ हमको झेलनी पड़ती है। तो दोस्तों आप वीडियो में बने रहे और हाँ दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों सबसे पहले अगर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप एक कंफर्म टिकट निकालते हैं तो दोस्तों उस सिचुएशन में आपको भी दिक्कत नहीं होता है। पहले दोस्तों प्रोसेस ये समझिए, अगर आप एक कंफर्म टिकट निकालते हैं तो दोस्तों आपका एक कंफर्म सीट रहेगा। अगर आप लंबी जर्नी तय कर रहे हैं तो दोस्तों आपको एक कंफर्म सीट मिलेगा, आराम से आप उस पर जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास टिकट bina ticket निकाले अगर आप सफ़र करने की कोशिश कर रहे हैं तो दोस्तों रेलवे के अधिनियम के अनुसार अगर आप बिना टीसी के पकड़े हुए सफ़र अपना पूरा कर लेते तो ठीक है, वरना दोस्तों अगर टीसी पकड़ लेगा तो उस समय दोस्तों गाड़ी जहाँ से जहाँ तक जा रही है वो लगेगा, उसके बाद दो सौ या ढाई सौ रुपये अलग से आपको पेनल्टी चार्ज देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, एक बात अच्छे से ध्यान से समझो, जैसे आपने टिकट नहीं निकाला हुआ है और टीसी टिकट चेक करने आ जाता है और आपसे पूछता है टिकट दिखाइए, आपने बोला सर टिकट हमारे पास नहीं है, एक्स वाई जेड, आपने कोई भी बहाना कर दिया, तो उस सिचुएशन में वो गाड़ी जहाँ से जहाँ तक जाएगी, I mean वो सूरत से छपरा तक जा रही तो सूरत से छपरा का जिस भी क्लास में आप बैठे हो, जैसे स्लीपर में बैठे हो, जनरल में बैठे हो या एसी में बैठे हो, तो दोस्तों वहाँ से वहाँ तक का जो बेसिक किराया होगा वो आपसे वसूला जाएगा और ढाई सौ रुपये दोस्तों आपसे पेनल्टी लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, अगर आप लोकल हैं, लोकल आई में एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर ट्रैवल कर सकते हैं। सो दोस्तों इस ये तरीका दोस्तों आपके लिए सही है, क्योंकि एक या दो या फिर एक या दो घंटे में अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में चांसेस कम है कि टीसी आए और आपको पकड़ ले। और दोस्तों अगर एक दो स्टेशन पे आपको जाना ही है तो दोस्तों आप इधर उधर जैसे कि एक, एक जगह बोगी में चढ़ जाएंगे, फिर यहाँ वहाँ जाते ही जाते आपका एक दो स्टेशन आ जाएगा। तो दोस्तों ये तरीका है, मतलब इस तरीके से दोस्तों आप इस हिसाब से देखा जाए तो आप मतलब कि टीसी, टीसी के पकड़ से बच सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप छोटी जर्नी कर रहे हैं तो। लेकिन दोस्तों अगर आप बड़ी जर्नी कर रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको सजेशन दूंगा आप rail ticket ले लीजिए, क्योंकि उससे आपको एक कंफर्म टिकट मिलेगा, आप आराम से जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप bina ticket yatra करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आपको पता होगा कि जो लंबी जर्नी की ट्रेनें रहती हैं उसमें दोस्तों अलग अलग टीसी भी चेंज होते रहते हो, हर स्टेशन पर रुकती है, जो लोकल टीसी आते हैं वो भी चढ़ते हैं, यहाँ तक कि दोस्तों अब तो पुलिस वाले भी टिकट चेक करने आ जाते हैं। तो दोस्तों कोई ना कोई कहीं ना कहीं कोई ना कोई स्टेशन पे आप पकड़ा ही जाओगे, तो दोस्तों उस समय आपको भारी जुर्माना देना पड़ सकता है। लेकिन दोस्तों जो लोकल वाले हैं, लोकल वाले को दोस्तों पता रहता है कि कहाँ टीसी आते हैं, कहाँ नहीं आते हैं, कहाँ चेकिंग होती है, कहाँ नहीं होती है, उनको पता रहता है किस सिचुएशन में हमको आगे पीछे वो उनसे बोगी जाना है। तो दोस्तों वो क्या उनका अप डाउन डेली का रहता है, तो उनको इसी तरीके से पता रहता है। तो दोस्तों अगर आप लोकल में यात्रा कर रहे हैं तो दोस्तों जहाँ तक है अगर टीसी आपसे नहीं पकड़ रहा है, मतलब टीसी अगर आपकी किस्मत सही रही, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दोस्तों बच सकते हैं। दोस्तों लंबे सफ़र में भी कभी कभी बहुत लोग बच जाते हैं क्योंकि उनकी नसीब अच्छी रहती है। कभी कभी वो शौचालय में घुस जाते हैं, कभी कभी अप डाउन करने लगते हैं। लेकिन दोस्तों आपको ऐसा गलती नहीं करना है। आपको जो रेलवे का रूल्स है उसको दोस्तों फॉलो करना है। आपको कभी भी यात्रा करना है तो टिकट लेके करना है। दोस्तों इस वीडियो, ये वीडियो बनाने का माध्यम बस मेरा एक ही मकसद था कि आप लोगों को मतलब पता चले कि bina ticket के ट्रैवल करने से आपके पास कौन कौन सी जोखिम है। दोस्तों मैंने आपको बता दिया, bina ticket ट्रैवल करने से सबसे पहले तो आपका खुद का पर्सनल जोखिम है कि आपको कहीं पे सीट नहीं मिलेगी, इधर उधर कहीं कुछ भी आपको नहीं दिया जाएगा। दूसरे सीट पे अगर आप बैठोगे तो कोई बैठने देता है, कोई नहीं भी बैठने देता है। तो दोस्तों इसी से इससे बेस्ट ऑप्शन है कि आप टिकट ले लीजिए और दोस्तों आराम से अपना जर्नी पूरा कीजिए। हाँ दोस्तों, अगर आप लोकल में सफ़र कर रहे हैं यानी एक दो तीन स्टेशन पे हैं तो दोस्तों आपके ऊपर है, आप टिकट ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं। दोस्तों उसमें हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि लोकल में दोस्तों आपके पास चांसेस हैं कि आप बच जाए टीसी से। जी हाँ दोस्तों। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक छोटा सा अपडेट देने वाला था। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट जरूर बताएं। सो थैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों।